हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं स्मूथनिंग। तो सबसे पहले कर लेते हैं चेक मैम के बालों को। और मैम के बालों में बहुत ज़्यादा मेहंदी हिना है, तो हिना कोटेड बाल हैं, तो सबसे पहले चेक कर लेते हैं और देखते हैं और आपको भी दिखाते हैं कि मैम के बालों में कितना हिना है। तो गाइस स्टार्ट करते हैं। तो गाइस हमने ना ऑलरेडी बालों को चेक कर लिया है और मैं आपको दिखाऊँगी कि हम लोग किस तरह से वर्क करते हैं, इसमें काम करते हैं। और हमने हेयर वॉश भी कर चुके हैं इस पे और प्रॉपर ड्राई से सुखा दिया है। तो गाइस सबसे पहले वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी ना बने, इसके लिए हमने पहले ही ड्रायर की हेल्प से सुखा के पूरा आपको दिखा रही हूँ कि क्लीन किस तरह से कर रखा है। और हम एक छोटे छोटे सेक्शन जैसे हमने पहले निकाले थे उसी तरह से हम सेक्शन बाय सेक्शन निकालेंगे। तो गाइज सेक्शन के बारे में मैं ज़्यादा नहीं करूँगी बात, क्योंकि ऑलरेडी हमने कई वीडियो में सेक्शन के बारे में बता चुके हैं आपको कि सेक्शन हमेशा कैसे होने चाहिए। तो आज हम क्या करने वाले हैं और कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करेंगे उसके बारे में आपको नॉलेज दूँगी। तो जो लोग हमारी वीडियो पे अभी तक नहीं जुड़े हुए वो फटाफट जुड़ जाएँ और बेल आइकन का बटन दबा लें। तो गाइज़ हम लोग कर रहे हैं प्रोडक्ट L'Oreal का यूज़, जो कि एक्सटेंशो है। और गाइज़ हम लोगों ने मिक्स भी कर दिया है, तो आपको मैं दिखाती हूँ हम लोगों ने किस तरह से कर रखा है। और अब अप्लाई कर रहे हैं, कुछ बालों में हमने अप्लाई भी कर चुके हैं, तो मैं वो भी दिखाती हूँ आपको कि किस तरह से अप्लाई कर रखा है। तो गाइज़ हम लोगों ने छोटे-छोटे सेक्शन लिए हैं और बहुत अच्छे से इसको मल्टीफाई करेंगे और रूट से दो दो इंच छोड़ करके हम इसको मल्टीफाई करेंगे। और देखिए मल्टीफाई किस तरह से करते हैं। और मैं कई वीडियो में बता चुकी हूँ कि जब भी आप प्रोडक्ट यूज़ करें तो कंजूसी ना करें, क्योंकि जब हम प्रोडक्ट अच्छे से अप्लाई नहीं करेंगे तो हमारा रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा। तो गाइज़ आप लोग भी हमारी तरह ही सेक्शन को बहुत अच्छे तरीके से मल्टीफाई करिए। देखिए हम किस तरह से कर रहे हैं, बहुत स्मूथ बाल हो जाने चाहिए। और अभी मैं आपको ये भी दिखाऊंगी कि मैम के बालों पे कितना हिना निकल रहा है और कितना हिना कोटेड बाल है मैम के, तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी और बताऊंगी। लोगों ने ऑलरेडी इस पे आप देख रहे होंगे अप्लाई कर चुके हैं। तो गाइज बहुत सारे लोगों की डिमांड कमेंट्स आते हैं कि मैम आप लोग किस तरह से करते हो, हमारा बॉन्ड्स ब्रेक टाइम से नहीं होता है, हमें बहुत टाइम लगता है। तो गाइज मैं बता दूं हिना कोटेड बालों पे आ, सबसे पहले तो जब भी आप क्रीम अप्लाई करें तो क्वांटिटी ठीक रहनी चाहिए ताकि बॉन्ड्स ब्रेक होने में दिक्कत ना हो। और दूसरी बात, इसका जो टाइम पीरियड रहता है नॉर्मली वर्जन हेयर के अकॉर्डिंग थोड़ा सा ज़्यादा रहता है और कभी-कभी तो वन आवर्स भी हो जाता है। और तो गाइज़ आप लोग इस चीज़ इस चीज़ के लिए हमारी वीडियो को देखते रहिए, हम लोग किस तरह से करते हैं। और अगर बहुत ज़्यादा बाल डैमेज होते हैं तो फोर्टी फोर्टी फाइव मिनट भी हमारा टाइम पीरियड लग जाता है। और अगर हीना कोटेड ज़्यादा होता है या बहुत ज़्यादा हीना कोटेड है तो उसमें वन आवर्स भी कंप्लीट लग जाता है। तो गाइज आप लोग टेंशन मत लीजिए और थोड़ा सा टाइम इस पर लगता है। और मैं आपको दिखाऊंगी कि मैम के बालों पे कितना हिना है, मैं अभी आपको वो भी चेक करा के दिखाऊंगी।
आप जब भी क्लाइंट से पूछते हैं कि आप लोगों ने हिना यूज़ किया है तो क्लाइंट यही कहता है कि नहीं, हमने छः महीने पहले किया था, एक साल पहले किया था, लेकिन ऐसा नहीं होता है। जो हेयर स्टाइलिस्ट होते हैं, उनको पता चल जाता है कि आपके बालों पे कितनी मेहंदी है और कितनी लेयर तक है। तो गाइज़ मैं ये भी आपको प्रॉपर दिखाऊँगी। अभी जस्ट हम लगा ही रहे हैं, अप्लाई कर रहे हैं और इसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि मैम के बालों पे देखिए कितना हिना लगा हुआ है और इसको मैं बस जस्ट एक दो मिनट में ही आपको दिखा रही हूँ, ये लगता हुआ देखिए किस तरह से हिना निकल रही है और कितनी ज़्यादा निकल रही है। और जस्ट इससे पहले वाले जो सेक्शन में हमने अप्लाई किया हुआ था क्रीम को और उस पर और इस पर डिफरेंस देखिए, उसको, इसको टाइम नहीं हुआ है, लेकिन जो हम दूसरा सेक्शन आपको दिखाएँगे उसमें टाइम हो चुका है और उसमें देखना कि कितनी हिना निकलती है मैम के बालों से और मैं आपको प्रॉपर वीडियो में चेक करा के दिखा रही हूँ। तो गाइस देखिए कितनी हिना लगी हुई है, आप देखिए प्रॉपर इस तरह से। तो हमने प्रॉपर क्रीम को अप्लाई कर दिया है और मैंने आपको दिखा भी दिया मैम के बालों पे कितना हिना लगा हुआ है। और गाइस बीच बीच में आप लोगों को ना चेक करते रहना है कि बॉन्ड्स ब्रेक हुआ है या नहीं हुआ है, तो उसके लिए आपको मिड से, एंड से और रूट से चेक करते रहना है। तो गाइस अब हमारा टाइम हो चुका है वॉश करने का, तो हम मैम को ले रहे हैं शैम्पू सेक्शन में। और शैम्पू सेक्शन में लेने के बाद कभी-कभी क्या होता है आपके बॉन्ड्स ब्रेक नहीं होते, तो कुछ मैं आपको सीक्रेट बताऊँगी। तो आप लोग जब भी वॉश करें, बॉन्ड्स ब्रेक अगर जिनके क्लाइंटों के नहीं होते हैं तो वो लोग गर्म पानी का यूज कर सकते हैं ताकि बॉन्ड्स ब्रेक हो जाए। तो गाइज जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, जो लोग हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं, उन लोगों के लिए कि फटाफट आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि हमारी न्यू अपडेट वीडियो आप लोगों के पास पहुंचती रहे और आप लोगों को हमारे से ऐसी ही जानकारियां मिलते रहें। तो गाइज हम लोगों ने वॉश करके इसमें मास्क यूज़ कर रखा है। कंडीशनर और मास्क में क्या डिफरेंस है वो मैंने पहले भी वीडियो में बताया है। तो गाइज देखिए हमने मास्क लगा के छोड़ दिया। अब हम तो गाइज हम सीधे अब आपको आइनिंग करते हुए दिखा रहे हैं क्योंकि हमने ऑलरेडी हेयर वॉश भी कर लिया है और हमने कितना उसको ड्रायर से सुखाया है। तो गाइज प्रॉपर आपको ड्रायर से हंड्रेड परसेंट सुखाना है बालों को और इसमें थोड़ा सा आपने पैडल ब्रश भी यूज करना है ताकि प्रॉपर टैंगल फ्री हो जाए। तो गाइज हमने हेयर वॉश कर लिया है और हमने प्रॉपर बालों को ना सुखा लिया है ड्रायर की हेल्प से, हंड्रेड परसेंट सुखा लिया है। तो गाइज आइनिंग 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 कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा रही हूँ। तो हमने जो टेम्परेचर रखा है आइनिंग का वो रखा है 190 डिग्री पे और और इसका जो टेम्परेचर है हमने यही रखा है क्योंकि मैम के बाल थोड़ा हीना कोटेड है तो बाल के अकॉर्डिंग ही आप लोग अपना टेम्परेचर भी सेट करते हैं। तो हम लोगों ने 190 डिग्री पे रखा हुआ है और एक सेक्शन में आपको कम से कम 12 टू 15 बार आपको आइनिंग करनी है। तो गाइज हमारा काम कंप्लीट होने ही वाला है और हम करेंगे अब इसमें न्यूट्रलाइजर अप्लाई करेंगे। तो गाइज न्यूट्रलाइजर अप्लाई करने के लिए आपको किस तरह से करना है वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो गाइज आपको सबसे पहले तो क्लाइंट से कहना है कि तो गाइज़ आपको क्लाइंट से कहना है कि प्लीज़ मैम आप अपनी नेक को ज़्यादा ना हिलाइए और इसका जो टाइम पीरियड होता है वो 10 से 15 मिनट का ही होता है तो आपको फटाफट आपको बालों में अप्लाई करना है और यही बालों को स्ट्रेट करता है। तो इस चीज़ को आप बहुत अच्छे से करिए, जिस तरह से हम कर रहे हैं, आप भी छोटे छोटे सेक्शन निकाल के आप फटाफट हाथों से मल्सीफाई करते हुए क्रीम को अप्लाई करेंगे। तो गाइज़ हम लोग किस तरह से कर रहे हैं आप प्रॉपर देखिए। अगर किसी को भी कोई भी जानकारी चाहिए, कोई भी इंक्वायरी चाहिए तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं, नॉलेज ले सकते हैं। तो गाइज़ हम लोगों ने अप्लाई कर ही चुके हैं, सारा हमारा काम हो गया है और मैं आपको लास्ट का एंड का कुछ थोड़ा सा पार्ट दिखा रही हूँ। मैंने बहुत सारी वीडियो को स्किप कर रखी है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है। तो आप इसको कम से कम फिफ्टीन मिनट आप इसको छोड़ना होता है, इससे ज़्यादा आप नहीं छोड़ सकते हैं। तो और फिफ्टीन मिनट में ही इसमें सारा प्रोसेस हो जाता है हमारा। तो जो लोग नए हैं, जिन लोगों को नहीं पता है, तो वो लोग हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं किस तरह से हमने किया है। तो गाइज़ ये हमारा काम कंप्लीट हो चुका है और इसको हम थोड़ी देर के लिए आप छोड़ देंगे और उसके बाद मैं आपको हेयर वॉश करते हुए भी प्रॉपर दिखाऊँगी कैसे करते हैं। तो गाइज़ मैम का टाइम हो चुका है और हम जा रहे हैं हेयर वॉश के लिए। तो सबसे पहले हम सादे नॉर्मल पानी से प्रोडक्ट को निकालेंगे और देखिए हम किस तरह से कर रहे हैं, किस तरह से निकाल रहे हैं और उसके बाद हम इसमें मास्क अप्लाई करेंगे। तो मास्क अप्लाई करने के बाद मैंने पहले नहीं दिखाया था, लेकिन अब मैं आपको बताऊँगी। तो मास्क लगाने के बाद कम से कम 15 मिनट के लिए आपको इसे 15 मिनट के लिए आपको इसको छोड़ना होता है। तो गाइज़ हम लोगों ने इसको लगा के छोड़ दिया है। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि 15 टू 20 मिनट हम छोड़ देते हैं इसको और उसके बाद हम हेयर वॉश करेंगे ताकि बाल बहुत अच्छे हो जाएँ और स्मूथ और स्मूथ हो जाएँ। तो गाइज़ क्या होता है, मास्क लगाने के बाद आप जितना टाइम इसको छोड़ते हो बाल उतने अच्छे होते हैं और उतना अच्छा आपका रिजल्ट आता है। तो गाइज़ हम आपको आपका हम अपना जो हमारा काम किया है उसका रिजल्ट भी आपको दिखाएँगे कि हमने कैसे हमारे काम का रिजल्ट आया है। और जिन लोगों को भी हमसे नॉलेज चाहिए, इंक्वायरी चाहिए, वो लोग हमसे पूछ सकते हैं और पूरी जानकारी ले सकते हैं। और बहुत सारी वीडियो में मैंने हेयर वॉश करते हुए या फिर ड्रायर की हेल्प सुखाते हुए नहीं दिखा रखा है। तो अगर जिन लोगों को उसके बारे में भी नॉलेज चाहिए तो वो हमारी नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं। जब हम नेक्स्ट टाइम दूसरी वीडियो बनाएँगे तो उसमें हम आपको प्रॉपर प्रोसीजर दिखाएँगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती है, एक एक चीज़ दिखाना पॉसिबल नहीं है। लेकिन फिर भी जिन लोगों को हमसे कोई नॉलेज चाहिए, जानकारी चाहिए, वो लोग हमें कमेंट्स करिए और हमारे चैनल पे इसी तरह से बने रहिए। तो गाइस बालों को जब भी वॉश करें ना तो रेंस आउट जब भी करें तो बहुत अच्छे तरीके से करें ताकि कोई भी मास्क या कोई भी प्रोडक्ट आपके बालों पे ना रहे। और अगर इस तरह से कोई भी चीज़ रह जाती है तो आपका हेयर फॉल यानी डैंड्रफ भी हो सकता है बालों पे और ईचिंग होगी, जिसकी वजह से आपका हेयर फॉल भी होने के चांस ज़्यादा होते हैं। तो गाइस हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और प्रॉपर मैम के बाल आपको मैं दिखा रही हूँ किस तरह से हैं। तो आप लोग ज़रूर बताइएगा कि मैम के तो गाइज़ आप लोगों को रिज़ल्ट कैसा लगा? और जो आप लोगों को इतना शाइन बालों पे दिखाई दे रखा है तो हमने मैम के बालों पे जो ट्रीटमेंट दे रखा है, वो बेला प्लेक्स का वो भी हमने इसमें यूज़ कर रखा है तो जिसकी वजह से रिज़ल्ट इतना अच्छा आया है। अगर आप लोगों को भी इसके बारे में नॉलेज हुए दिखाएँगे और बत, और आप लोग ज़रूर बताइएगा रिज़ल्ट कैसा रहा, ताकि आपको और बहुत अच्छी अच्छी अपडेट वीडियो हम देते रहें। आप लोग कमेंट ज़रूर करिए, ताकि कमेंट्स करेंगे तो हमें मोटिवेशन मिलता रहेगा, हम और वीडियो अच्छी से अच्छी बनाएँ। तो गाइज़ आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी? आई होप आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।